Hello, welcome to love with universe. तो मैं नेचुरली ज़ोडिएक साइन के ऊपर बेस करके ही रीडिंग करती हूँ, यानी राशियों के ऊपर बेस करके रीडिंग करती हूँ। तो आज हम Birth Month के ऊपर बेस करके रीडिंग करने वाले हैं, यानी अगर आपका Birth Month JULY है, यानी आपका जन्म का महीना अगर JULY है, तो चलिए देख लेते हैं कि जिन लोगों का Birth Month JULY होता है उन लोगों का Love Life कैसा होता है, उन लोगों का Married Life कैसा होता है, यानी आफ्टर मैरिज उनके लाइफ में क्या-क्या होता है। ओके, सो उनको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो ये जो टॉपिक है मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा शॉर्ट में बताने वाली हूँ। ये एक जनरल रीडिंग है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। तो आपका कोई भी एज हो, कोई भी जेंडर के हो आप, या फिर आपका कोई भी राशि हो, आप इसे देख सकते हो, आपसे रेजोनेट कर सकती हैं। आप जब भी इस वीडियो तक पहुंचोगे, एक साल बाद, दो साल बाद, दस साल बाद, तभी आपसे रेजोनेट कर जाएगी। ओके, सो एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद, दो हफ्ते बाद, कुछ भी हो सकता है, दस साल बाद। ओके, सो जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचोगे तभी आपसे रेजोनेट हो जाएगी। ये एक Timeless reading है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, जनरल रीडिंग है। सो फ्री माइंड होकर रीडिंग को देखें। चलिए देख लेते हैं कि जिन लोगों का Birth Month JULY है उन लोगों का Love Life कैसा होता है। फर्स्ट हम Love Life देखने वाले हैं। ओके, सो यहाँ पर है the wheel of fortune, death, okay, temperance. So यहाँ से तो फर्स्ट ही मुझे दिख रही हैं, um, इन लोगों के ट्वाइन फ्लेम कनेक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी जो लोग JULY मंथ में जन्म लेते हैं उन लोगों के लाइफ में ट्वाइन फ्लेम कनेक्शन होती है। और ये लोग जिसको प्यार करते हैं उनके लिए ये इंसान एक अच्छा दोस्त होते हैं, एक अच्छा लवर होते हैं, एक अच्छा, अ, एडवाइज़र होते हैं। अपने पर्सन के साथ हमेशा ट्रांसपेरेंट रहने की कोशिश करते हैं। कोई भी बात ये इंसान नहीं छुपाते हैं अपने पर्सन से, यानी अपने जिससे प्यार करते हैं, यानी अपने लवर से, और अपने पर्सन से भी यही एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इंसान भी इनको कुछ ना छुपाए। सो, बहुत ही ज़्यादा लॉयल होते हैं और ट्रांसपेरेंट होते हैं। यहाँ से तो मुझे यही दिख रही है। और इन लोगों की Love Life में एक नयापन होता है, हमेशा कुछ न्यू थिंग्स करने की कोशिश करते हैं ताकि उनके Love Life में कोई भी बोरिंग सा सिचुएशन ना क्रिएट हो या फिर बोरनेस ना आए। और ट्रूथ बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं Love Life के तरफ से ये इंसान, यानी जिन लोगों का Birth Month JULY होता है बहुत ज़्यादा ट्रूथ को पसंद करते हैं। अगर इनके पर्सन इनको कभी भी झूठ कह दिया या फिर इनको बाद में पता चला कि इनके पर्सन ने कभी इनको झूठ कहा है, तो बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। यहाँ से मुझे यही दिख रही है और इस चीज़ से उनके Love Life में भी इफ़ेक्ट पड़ता है। और यहाँ से मुझे ये भी दिख रही है जिन लोगों का Birth Month JULY है, ये लोग जब तक सिंगल रहते हैं उनके लाइफ में डार्कनेस, नेगेटिविटी घिरी रहती है। और जब से ये इंसान किसी को प्यार करते हैं, यानी प्यार में पड़ते हैं, उसके थ्रू ही इनके लाइफ में बहुत सारा खुशियाँ, अबंडेंस, एक न्यू बिगिनिंग स्टार्ट होता है।
ओके, इनका जो लाइफ है वो चेंज होने लगता है और ये जो चेंज है ये इनके लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, पॉजिटिव होता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि अभी तक आपके लाइफ में आपने ऐसा कुछ भी महसूस नहीं किया है, सो रिसेंट फ्यूचर में या फिर अपकमिंग फ्यूचर में आपको ज़रूर से ज़रूर ये चीज़ महसूस करने को मिलेगा। कुछ ऐसा देख पाओगे जिससे आपको ऐसा लगेगा कि हाँ, इस इंसान से प्यार करके आपका लाइफ जो है वो सुधर गई है या फिर सुधर गया है। ओके, या फिर आपके लाइफ में कुछ नया बदलाव आया है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और यहाँ से मुझे ये भी दिख रही है, नेचुरली ये इंसान जिसको प्यार करते हैं उससे ही शादी करते हैं। अगर किसी भी वजह से ये इंसान किसी से रूठ गए, किसी से गुस्सा हो गए या फिर मन में ठान लिया कि ये इंसान से मैं ब्रेकअप कर दूंगी, तो ये इंसान वो चीज़ करके रहते हैं, ब्रेकअप करके रहते हैं और इस इंसान के साथ कभी भी जीवन में नहीं मिलते हैं या फिर उनको कभी भी पसंद नहीं करते हैं उस इंसान को जीवन में। ओके, तो छोड़ दिया मतलब छोड़ ही दिया, फिर से दोबारा मुड़ के वो इंसान कभी भी नहीं देखने वाले हैं। यानी जुलाई में जो लोग जन्म लेते हैं उन लोगों का कुछ ऐसा ही माइंडसेट रहता है। और यहाँ से मुझे दिख रही हैं, जब तक ये लोग ट्वाइन फ्लेम कनेक्शन में नहीं जुड़ते हैं तब तक इन लोगों की ब्रेकअप होती रहती है। ये जो पॉसिबिलिटी है ये कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहे हैं, यानी हंड्रेड में से मैं कह सकती हूँ नाइन्टी फाइव परसेंट लोग अलग होते हैं, यानी ट्वाइन फ्लेम कनेक्शन में पहले से ही होते हैं। और जो फाइव परसेंट लोग हैं वो ऐसे सिचुएशन में फंसे होते हैं कि पहले उन्होंने शायद किसी और को डेट किया या फिर किसी और को बाद में जाकर ब्रेकअप करते करते शायद ये इंसान अपने ट्वाइन फ्लेम को ढूंढ पाते हैं या फिर उनके लाइफ में वो ट्वाइन फ्लेम आते हैं। ओके, सो फाइव परसेंट लोगों के लिए मुझे ये पॉसिबिलिटीज़ दिख रही हैं और मैक्सिमम मुझे दिख रही हैं हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों की लव मैरिज होती है और जो ट्वेंटी फाइव परसेंट हैं उनकी अरेंज मैरिज होती है या फिर आप कह सकते हो कि लव कम अरेंज मैरिज भी हो सकता है। ओके, सो चलिए देख लेते हैं इन लोगों का Married Life कैसा होता है, यानी शादी के बाद इन लोगों के लाइफ में क्या-क्या आता है, क्या-क्या मिलता है। ओके, सो देख लेते हैं। पॉजिटिव रहे, नेगेटिव थॉट्स अपने अंदर बिल्कुल भी ना लाए। सो इन लोगों का Married Life, ओके, आप देख सकते हो कम्युनिटी। सो डेफिनेटली इन लोगों की शादी जहाँ पर होती है वहाँ पर ससुराल में बहुत ज़्यादा लोग होते हैं, यानी चार से ज़्यादा या फिर पाँच से ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं उनके ससुराल में। और उनके जो ससुराल वाले हैं, यानी उनके ससुराल के जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, दिल के सच्चे होते हैं। तो मैं कह सकती हूँ आपका जो सराउंडिंग है, आपका जो ससुराल का सराउंडिंग है, शादी के बाद आप जहाँ पर जाओगे या फिर जिन लोगों के साथ आपकी मीटिंग होगी, आपका जो पर्सन होगा वो बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। ओके, और जिसके साथ आप दिल की सारी बात शेयर कर पाओगे। और यहाँ पर है मिराकल। सो डेफिनेटली शादी के बाद इन लोगों के लाइफ में, यानी जो लोग जुलाई मंथ में जन्म लेते हैं उन लोगों के लाइफ में कुछ मिराकल्स भी उनको देखने को मिलते हैं। कुछ ऐसा अनएक्सपेक्टेड चीज़ें इनको देखने को मिलता है जो इन्होंने शायद कभी भी सोचा भी नहीं था कि ये विशेष या फिर ये ख्वाहिशें भी कभी पूरी हो सकती हैं इनकी। ओके, सो बहुत सारे ऐसे ख्वाहिशें होते हैं जो कभी पूरा नहीं हो सकता है, हम लोगों को ऐसा लगता है, पर एक्चुअल में जो होना है वो तो होकर रहता है। सो डेफिनेटली इन लोगों का कुछ ऐसा विशेष पूरा होता है जो इन्होंने शायद कभी सोचा भी नहीं था और ये शादी के थ्रू ही होने वाला है। और यहाँ पर है फॉरगिवनेस। ओके, सो यहाँ से मुझे दिख रही हैं जो लोग जुलाई मंथ में जन्म लेते हैं उन लोगों को शादी के बाद कुछ माफ़ी की ज़रूरत पड़ती है, यानी आप कह सकते हो कि आपके द्वारा कुछ गलत डिसीजन या फिर कुछ गलत काम हो जाती है जिसके लिए आपको माफ़ी की ज़रूरत पड़ती है और आपको माफ़ी मिल भी जाती है। ओके, क्योंकि आपके जो चारों ओर के लोग हैं यानी आपके ससुराल वाले हैं वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हैं और बहुत ज़्यादा, आ, क्या कहूँ, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और उनके जो हार्ट है वो ओपन हार्टेड है, मासूम किस्म के हैं। ओके, सो मैं क्या कहूँ, यहाँ पर आप देख ही सकते हो। तो डेफिनेटली ऐसा बैकग्राउंड पाना शादी के बाद बहुत ज़्यादा, आ, लक होने के बाद ही कोई इंसान ऐसा बैकग्राउंड पा सकता है, यानी फैमिली बैकग्राउंड। सो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, आपकी लव लाइफ और Married Life दोनों ही मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही हैं। ओके, सो बाय।